फ्रांप के इस को नहीं जानते हो नहीं तो जान जाओ और समझ जाओं नहीं तो जिस दिन हम समझाने पर आगे न तो बहुत पस्ता ऊगे हसो मत बता देरे हसो मत तुम्हारी सकल मुझसे मिलती है तो इसका क्षा मतलाब गलत फाइदा हो पागे तूं जिस वीडियो को अभी आपने देखा उसमें मैं ही दिखाई दे रहा हूँ जैसे एक जगा पे दिखाई दे रहा हूँ उसके बाद दूसरी जगा पे दिखाई दे रहा हूँ तो दोनों जगा पे मैं हूँ बस उसमें थोड़ी सी मैंने एक्टिंग की हुई है तो अगर आप भी इस तरह से वीडियो को बनाना चाहते हैं तो आपको मैं बता दूँ इस तरह की वीडियो बनाने के लिए आपको थोड़ी सी acting करना है बस यही आपको थोड़ी सी problem हो सकती है लेकिन अगर editing की बात करें तो आप अपने mobile सी ऐसी वीडियो को edit कर सकते हैं जिसम वेगर application की बात करें कि वह कौन सा application है तो जैसे कि हर वीडियो में मैं आपको बताते रहता हूं तो उस application का नाम है काइन master अगर आपको उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है कि आपको उसको download कैसे करना है वीडियो के description में आपको और भी वीडियो मिल जाएंगी या फिर आ आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं उसमें घेर सारी ऐसी editing से जूड़ी वीडियो है तो उसमें आप देख सकते हैं कि उस application को आप कहां से download कर सकते हैं तो अब चलिए काइन master से आपको वीडियो को edit कैसे करना है उसके बाद वीडियो को suit कैसे करना है चलिए इसके बारे मैं को detail में बताता हूं तो जैसे कि दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि मैं अपने mobile की screen पे आ गया हूं उसके बाद मैंने इसमें अभी काइन master application को open किया हुआ है तो यहां पे आपको plus वाले option पे click करना है जैसे अभी मैं काइन master में सारी चीजों को सुरू से बता रहा हूं अगर आपको काइन master में कुछ भी नहीं आता है तो आप जान सकते हैं फिलाल जिनको पता है वो आगे चलके इस वीडियो में कैसे क्या करना है उसके बारे में समझ सकते हैं तो आपको यहां पे 16 into 9 करना है जिस पर पहले से यहां पर select है तो आपको यहां से next कर देना है उसके बाद यहां से आपको अपनी वीडियो को select कर लेना है जिसको आपने suit किया हुआ है अब आप देख सकते हैं कि मेरी वीडियो यहां करना सुरू किया है तो यहां पर वीडियो को लेके आएंगे इसके आगे वाले पार्ट को हम काट देंगे अब वीडियो को हम आगे लेके जाएंगे जहां से हमारा यहां वाला पहले वाला पार्ट खतम होता है, पहली बार आपको कुछ इस तरह से सूट कर लेना है, अब आप देख सकते हैं, यहाँ पे पहले वाला रोल हो गया है मेरा, अब यहाँ पे हम वीडियो को लेके आएंगे, उसके बाद यहाँ क्लिक करके इसको भी बीच से काट देंगे, फिर से हम वीडियो को आ एक्टिंग करना सुरू करता हूं, फिर से आप वीडियो पर क्लिक करेंगे, उसके भी आगे वाले पार को आप ट्रिम कर देंगे, फिर से आप अपनी वीडियो पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ थ्रे डॉर्ड पे क्लिक करेंगे, फिर से आप यहाँ डूबलिकेट as layer पे click कर देंगे तो इसका एक duplicate बनके तयार हो जाएगा यह जो हमारा उपर वाली वीडियो है इसको हम delete कर देंगे अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहां हमारे layer में यह वीडियो है तो इसके हम खिसका के आप click करके hold करके रखेंगे तो खिसका के आप इस video के बराबर में कर लेंगे अब फिर से आप video पर click करेंगे उसके बाद आप देख रहे हैं कि यह जो हमारी layer में video है इस video के उपर दिखाई दे रही है तो आपको इसमें कुछ option मिल जाते हैं यहां cropping वाले option पर click करना है उसके बाद आप इसको cut करके यहां पर कर देंगे इसके बाद okay कर देंगे फिर से आप इस layer वाली video पर click करेंगे इसके बाद इसके size को बढ़ा के आप उतना कर लेंगे जितना की आप आपको चाहिए होता है अब इसमें आपको ऐसा ही मसूस हो रहा होगा कि जैसे इसमें मतलब की दोनों जगा पे दो आदमी हैं तो इस तरह से दोस्तों आप बड़ी आसानी से अपनी mobile से ही double roll की video edit कर सकते हैं उमीद करता हूँ कि आपको यह video पसंद आई होगी अगर आपको या फिर अगर आप किसी अन्य सीन के बारे में जानना चाहते हैं जैसे फिल्मों में कोई आप सीन देखते हैं उसके बारे में अगर आप सोचते हैं कि इस तरह की सीन कैसे बनाया जाता होगा तो इसके लिए भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं फिलाल दोस्तों आज के लिए इ इतना ही, बिलते हैं फिर किसी वीडियो में किसी यहन टापिक के साथ तब तक के लिए, नमस्कार.